So hello friends, welcome to Austin Academy. तो हम solid states चैप्टर को देख रहे थे। अब तक हमने इंट्रोडक्शन और टाइप्स ऑफ सॉलिड्स को देखा, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, that is isomorphism and polymorphism. तो हम पॉइंट को लिख लेते हैं। So first point is what? Isomorphism. So friends, isomorphism का मतलब क्या होता है, ठीक है। ये लिटिल बिट सिमिलर आइसोमर्स के जैसे होता है, ठीक है। अब आइसोमर्स से आप सब फैमिलियर होंगे। आइसोमर्स का मतलब क्या होता है? Same empirical formula but different structural formula और फिर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है। Isomorphism की डेफिनेशन भी कुछ ऐसी है, two or more substances having same crystal structures, ठीक है। ये मैंने बुक की डेफिनेशन लिख दी। क्या? Two or more substances having same crystal structures, यानी दो या ज़्यादा ऐसे सब्सटेंस, दो या उससे ज़्यादा ऐसे सब्सटेंस जिसमें क्रिस्टल स्ट्रक्चर कैसे होंगे, सेम रहेंगे। उसकी प्रॉपर्टीज अलग अलग हो सकती है लेकिन स्ट्रक्चर्स, क्रिस्टल स्ट्रक्चर्स सेम रहेंगे, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, that is different in chemical and physical properties. So इसकी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज हमेशा अलग रहेंगी, डिफरेंट रहेंगी, ठीक है। अब सेकेंड पॉइंट क्या है? Chemical composition has same atomic ratio, ठीक है। क्या second point, chemical composition has same atomic ratio, यानी इसके केमिकल कंपोजिशन में एटॉमिक रेशियो सेम रहेगा। एटॉमिक रेशियो का मतलब मैं सिंपली बता देता हूँ, that is empirical formula, तो इस कॉन्सेप्ट से हम फैमिलियर है, क्लास 11th में हमने एम्पिरिकल फार्मूला के कॉन्सेप्ट को जाना था, ठीक है। तो अब हम कुछ टेक्स्ट बुक के ही एग्जांपल्स देख लेते हैं, जैसे कि सोडियम फ्लोराइड और मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, Na का एक एटम है, Mg का एक है, ऑक्सीजन का एक है, F का, फ्लोरीन का एक है, ठीक है। तो हर एक के एक एक एटम है, तो इसका रेशो कैसा होगा, 1:1, ठीक है। ये इसका सिंपल रेशो है, इसी को हम एटॉमिक रेशो कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गई एग्जाम्पल की बात। और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, that is NaNO3 and CaCO3। अब यहाँ पर देखिए, Na का एक एटम है, नाइट्रोजन का एक एटम है, ऑक्सीजन के 3 है, यहाँ पर कैल्शियम का एक, कार्बन का एक और ऑक्सीजन के 3। तो इसका सिंपल रेशो कैसा होगा, 1:2 1:3। क्यों? क्योंकि सोडियम का 1, फिर नाइट्रोजन का 1 और ऑक्सीजन का 3, अगेन कैल्शियम का एक, कार्बन का एक और ऑक्सीजन के 3, ठीक है। तो I hope आपको Isomorphism समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, that is polymorphism. So polymorphism isomorphism से थोड़ा डिफरेंट है, तो अब हम उसे देखते हैं कि वो कैसा डिफरेंट है। सो फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट पॉइंट लिखते हैं, that is polymorphism. So next point क्या है, polymorphism. So friends अब polymorphism का मतलब क्या होता है? So polymorphism is little bit similar to allotropy. अब आपको ये कॉन्सेप्ट भी पता होगा एलोट्रॉपी का कि कोई भी एक सब्सटेंस यानी सिंगल सब्सटेंस जो होता है वो दो और तीन फॉर्म्स में अवेलेबल होता है, it exist in two or more forms, ठीक है। तो polymorphism भी कुछ ऐसा ही है, a single crystal और a single substance exists in two or more forms, ठीक है। ऐसा सिंगल सब्सटेंस जिसके दो और उससे ज़्यादा एग्जिस्टेंस होते हैं फॉर्म्स में, ठीक है। अब इसका फर्स्ट पॉइंट क्या है, same chemical properties but different physical properties, ठीक है। अब जैसे कि ये सिंगल सब्सटेंस है, हालांकि वो दो और उससे ज़्यादा फॉर्म्स में अवेलेबल है, लेकिन है वो सिंगल सिंगल सब्सटेंस ही, तो इसके लिए उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज सेम ही रहेंगी, लेकिन वो अलग अलग फॉर्म्स में अवेलेबल है, इसके लिए उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग रहेगी, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, उसका नेक्स्ट पॉइंट एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। That is, पहला हम calcium carbonate that is CaCO3। अब इसके कौन से कौन से फॉर्म्स है, तो इसके दो फॉर्म्स है। पहला फॉर्म क्या है, कैल्साइट, और दूसरा फॉर्म है एरेगोनाइट। सो कैल्शियम कार्बोनेट इन दो फॉर्म्स में अवेलेबल होता है, कैल्साइट एंड एरेगोनाइट, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, that is silica. Silica कितने फॉर्म्स में अवेलेबल होता है, तो फर्स्ट क्रिस्टेबेलाइट, ठीक है, ये पहला फॉर्म हो गया। दूसरा अल्फा क्वार्ट्ज, then तीसरा बीटा क्वार्ट्ज, ठीक है। अब शायद आपको क्वार्ट्ज का मतलब पता होगा, हम जो घड़ी पहनते हैं, वॉचेस या फिर रेडियो, उसमें जो ऑसिलेटर होता है वो क्वार्ट्ज से बना होता है, ठीक है, जो कि सिलिका का फॉर्म है, ठीक है। सिलिका इस सिंगल क्रिस्टल का फॉर्म है, ठीक है। अब थर्ड एग्जांपल देखते हैं, पहले नोट डाउन कीजिए, फिर मैं थोड़ी सी जगह बना देता हूँ। मैं इस पहले एग्जांपल को रब करता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे हम थर्ड एग्जांपल लिखते हैं, that is carbon, जो कि पूरे केमिस्ट्री में बार बार आता है, ठीक है। कार्बन के कौन से कौन से फॉर्म्स होते हैं, पहला तो हो गया डायमंड, उसके बाद हो गया ग्रेफाइट, और थर्ड हो गया फुलेरेंस, ठीक है। तो कार्बन इन तीन फॉर्म्स में अवेलेबल होता है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया आज Isomorphism और polymorphism क्या होते हैं, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम टाइप्स ऑफ सॉलिड्स देखेंगे अगेन, जिसमें metallic solids, ionic solids, molecular solids, वो सब देखेंगे। तो I hope यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तो आज के लिए इतना ही, चलिए बाय बाय।